Back to your channel dear friend. English का प्रैक्टिस सेट चल रहा है Airforce के लिए, क्लास नंबर सिक्स है और उम्मीद है कि आपको ये सीरीज़ बिल्कुल पसंद आ रहा होगा। आज के इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, पहला क्वेश्चन, और हम आपको ये भी बता देते हैं कि हम इसका एक प्लेलिस्ट बना दे रहे हैं जहाँ पे सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। चूँकि अभी आप देख रहे हैं, हो सकता है कि बाद में आपको रिवीजन करना हो या कोई चीज़ कन्फ्यूज़न हो तो आप बाद में भी देख सकते हैं। जो भी समझदार स्टूडेंट हैं, अच्छे स्टूडेंट हैं, वो क्या करेंगे कि पहले इस क्वेश्चंस को लिख लेंगे, उसके बाद जो एरर इसमें समझ में आएगा वो लिखेंगे। आ, आ, बाद में अगर इसको आप करते हैं तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये वाला एरर आता है इस प्रकार से, ठीक है। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि students should work hard in order to build his career. अब एक छोटी छोटी चीज़ समझ समझिएगा। देखिए जैसे जब मैच शुरू होता है या कोई भी जब आप जिम सेंटर में जाते हैं डियर स्टूडेंट, तो वहाँ पर एक्सरसाइज करने से पहले आप वार्म अप करते हैं, ठीक है। अपने बॉडी वगैरह को थोड़ा सा गर्म करते हैं, कूदते हैं, थोड़ा स्ट्रेचिंग करते हैं। उससे क्या होता है कि शरीर जो है आपका बिल्कुल तैयार हो जाता है एक्सरसाइज करने के लिए। वैसे ही क्रिकेटर्स जब मैदान में उतरते हैं बैट और बैट और बॉल लेकर के, है ना, जैसे बैटमैन से जो होते हैं बैट लेकर के जैसे ही वो पिच पर जाते हैं, मैदान में जाते हैं, थोड़ा सा वो ऐसे ही हवा में भांजने लगते हैं बैट को, समझ रहे हैं ना। थोड़ा सा वो क्या करते हैं, अपने आप को गर्म करते हैं, वार्म अप करते हैं ताकि हम बढ़िया प्रदर्शन कर सकें। तो आपका जो Airforce का जो तैयारी जो चल रहा है 2023 के लिए, ये जो वीडियो अभी चल रही है, ये समझिए कि एक वार्म अप है, आपको तैयार किया जा रहा है, आपको फाइंड द एरर्स दिया जा रहा है, आपको करंट अफेयर दिया जा रहा है। सारी चीज़ें धीरे धीरे मैं बढ़ाने वाला हूँ, जल्द ही एक दो दिन में क्लासेस और भी लगाऊंगा। तो ये सब चीज़ें आपको तैयार कर, किया जा रहा है कि हाँ आपका एग्ज़ाम होने वाला है, आपको ये ये चीज़ें पढ़ना है, आप जुड़िए, ठीक है। जैसे जैसे जुड़ते हैं आप, अगर आपकी आदत बन जाती है, कंटिन्यूटी आप बरकरार रखते हैं, चीज़ों को और आपको दिया जाएगा और डेफिनेटली इस बार आपका सिलेक्शन निश्चित तौर पे होगा। बहुत से ऐसे बच्चे थे जिनका थोड़े थोड़े नंबर से रह गया, तो कुछ ज़्यादा आज हम आपको समझा दिए। यहाँ पर आते हैं सवाल पर, ठीक है। बस हमारा मकसद यही है ना कि आप विचलित मत होइएगा। आप जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, हालांकि इस चैनल से इतनी ही बच्चों की उम्मीद नहीं है जितने इस समय जुड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा की समझ मुझे जो है कि आपसे उम्मीद है। बशर्ते कि क्या है कि बहुत से बच्चे ना सीरियस नहीं होते हैं। अभी फ़िलहाल में सिर्फ दस परसेंट बच्चे ही सीरियस हैं कि भाई हमें एग्ज़ाम देना है, हमें सिलेक्शन लेना है। बाकी नब्बे परसेंट बच्चे सोच रहे हैं अरे यार अभी तो फॉर्म भी नहीं भरा हुआ है, क्या पढ़ेंगे। जब फॉर्म भरा जाएगा, जब सब कुछ हो जाएगा, एडमिट कार्ड आ जाएगा, दो चार दस दिन बहुत है, तैयारी कर लेंगे। तो बहुत से ऐसे बच्चे भी सोचते हैं जो काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट हैं, तो इसलिए उनका सिलेक्शन भी रुक जाता है कई बार, ठीक है। खैर आते हैं, आप बहुत अच्छे हैं, प्यारे हैं।
देखिए इस सेंटेंस में जो एरर है डियर स्टूडेंट यहाँ पर हिज पर है। अब सर आपने कैसे पकड़ लिया, देखिए हम बताते हैं कैसे पकड़ते हैं। जैसे, अ, students should work hard in order to build his career. कह रहा है कि जो विद्यार्थी हैं उन्हें बहुत ही, अ, कठिन, अ, वर्क हार्ड करना चाहिए, कठिन परिश्रम करना चाहिए सफलता के लिए, अपनी करियर के लिए, अपनी करियर के लिए उन्हें कठिन परिश्रम करना चाहिए। तो किन को करना चाहिए, स्टूडेंट्स को करना चाहिए ना, एक स्टूडेंट की तो बात हो नहीं रही, यहाँ पर देखिए प्लूरल है। तो जो हिज आया हुआ है वो किसके लिए आया हुआ है, स्टूडेंट्स के लिए आया है। भाई हिंदी में तो बात यही समझ में आती है ना कि भाई जो विद्यार्थी लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है अपनी करियर बनाने के लिए। तो मेहनत करने की ज़रूरत है किन को, विद्यार्थियों को, उनको। तो यहाँ पर प्लूरल होगा, हिज नहीं, ठीक है। किसी स्टूडेंट का नाम दे देता या स्टूडेंट ही सिर्फ कहता या मोहित रोहित सोहित कुछ भी लिख देता तो यहाँ पर हिज सही होता, लेकिन प्लूरल है तो हिज की जगह क्या होगा, देयर होगा, ठीक है भाई, देयर करियर, ठीक है, उनके करियर के लिए। बात समझ में आ गई। तो ऐसे ही छोटे छोटे एरर्स आपके एग्जाम में पूछते हैं और आप घबरा जाते हैं कि बहुत बड़ा कुछ पूछ दिया, ऐसा कुछ नहीं। आइए देखते हैं। लिखा हुआ है कि there is still little tea left in the cup. बताइए कहाँ पर ही रहे, कहना है कि there is still little tea left in the cup. क्या मतलब हुआ सर, कहना ना कि देखिए जो, अ, देयर इज स्टिल, अभी भी बचा हुआ है क्या, लिटिल टी, अभी भी चाय बचा हुआ है, थोड़ा सा चाय बचा हुआ है कप में, कप में अभी भी थोड़ा सा चाय बचा हुआ है। लेकिन जो लिटिल का मतलब होता है ना डियर स्टूडेंट, लिटिल हमेशा नेगेटिव सेंस में जाता है। लिटिल हमेशा किसमें जाता है, नेगेटिव सेंस में जाता है। लिटिल का मतलब होता है न के बराबर, लेकिन अभी कह रहे हैं कि स्टिल अभी थोड़ा बहुत बचा है, तो यहाँ पर अ लिटिल लगा देंगे। अ लिटिल का मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा लेकिन काम चल जाए, थोड़ा लेकिन काम चल जाए। और स्टिल, अ, सिर्फ लिटिल का मतलब होता है कि एकदम बिल्कुल न के बराबर, तो यहाँ पर अ लिटिल हो जाएगा। Clear, option B is right here. Next question देखिए, I will spend the rest of my life in the village. कह रहा है कि I will spend the rest of my life, मैं स्पेंड करूंगा रेस्ट ऑफ माय लाइफ, यानी कि जो जीवन का बचा हुआ समय, या कह सकते हैं कि बचा हुआ जीवन में क्या करूंगा, गांव में स्पेंड करूंगा, गांव में व्यतीत करूंगा, गांव में बिताऊंगा, जो मेरे जीवन का बचा हुआ समय है। तो सेंटेंस क्या है, बिल्कुल सही है। रे-, the rest of my life का मतलब हो गया जीवन का बचा हुआ समय, या कह सकते हैं कि बचा हुआ जीवन, ठीक है। तो सेंटेंस बिल्कुल सही है, कोई भी कोई भी एरर नहीं है। अच्छा, आई के साथ सोच सकते हैं कि सर आई के साथ सैल लगता है, ठीक है, या, तो ऐसा कुछ नहीं है, आई के साथ विल भी सही है, ठीक है। डेफिनेटली जब कोई चीज़ ने-, डेफिनेटली होता है, निश्चित तौर पे होता है, तो वहाँ पर I will लगा सकते हैं। Do you have that it was I who has done this piece of beautiful work. कह रहे डू यू नो, क्या तुम जानते हो, दैट कि इट वॉज आई, मैं ही था, who has done this piece of beautiful work. ये जो खूबसूरत काम है ना, इसको किसने किया है, मैंने ही किया था। अब देखिए, एक तो ये चीज़ समझिएगा कि जो हैज़ है ये गलत है, ठीक है, एरर बी में है। और ये भी सोचना है कि हैज़ किसके लिए आया था, तो हैज़ आई के लिए आया है, ठीक है। आई, आई के लिए हु लगा है यहाँ पर, देखिए आई हैज़, तो हैज़ तो नहीं होगा, आई के साथ क्या लगता है, हैव लगता है या कि फिर हैड लगता है। आई के साथ क्या लगता है, हैव लगता है या कि फिर हैड लगता है। तो चूंकि जो सेंटेंस है वो पास्ट में है, it was I, मैं ही था, तो हैव नहीं बल्कि हैड लगेगा। तो आई who had done, has की जगह क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, the company has ordered some new equipments, यहाँ पर मिट गया है आई थिंक, इक्विपमेंट्स। तो देखिएगा इंग्लिश में इक्विपमेंट्स नाम का कोई भी शब्द नहीं होता है, तो यहाँ इसमें एस ई आई एस नहीं लगता है। हमने एक, एक ईयर में आपको बताया था कि फर्नीचर्स नहीं होता है, फर्नीचर के साथ एस ई आई एस नहीं लगता है। उसी प्रकार से इक्विपमेंट के साथ एस ई आई एस नहीं लगता है, तो ऑप्शन सी से हो जाएगा। अच्छा, यही चीज़ हमको बताना होगा टूल, तो टूल्स के, टूल में एस ई आई एस लगता है, टूल्स हो जाता है। जैसे वेपन्स होता है, वेपन में एस ई आई एस लगा सकते हैं, लेकिन इक्विपमेंट्स में, इक्विपमेंट में नहीं लगता है एस। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए आगे बढ़ लेते हैं डियर स्टूडेंट, जो कि लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए। If you had told me I would have help you solve the problem. क्या कह रहा है, if you had told me I would have helped you. बिल्कुल क्वेश्चन सही है, इसमें कोई भी एरर नहीं है। क्योंकि आप सोचेंगे कि सर हेल्प के बाद इन्फिनिटिव टू आएगा, यहाँ पर हेल्प के बाद टू आएगा, you to solve है ना, टू सॉल्व द प्रॉब्लम कह सकते हैं, लेकिन नहीं, देखिए हेल्प के बाद, हेल्प के बाद टू आता भी है और टू नहीं भी आता है, यानी कि अगर टू आ गया तो भी सही है, नहीं आया तो भी सही है। तो टू सॉल्व नहीं है तो भी सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो ये सेंटेंस क्या है, डी ऑप्शन से हो जाएगा, there is no error in this sentence. Dear student, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो the Sudheer Pandey search करके जुड़ सकते हैं। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए jai Hind, Vande Mataram.